हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका vineeta की रसोई में। आज मैं बनाने जा रही हूँ shimla mirch की टेस्टी टेस्टी रेसिपी। एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए। यहाँ पे shimla mirch और प्याज मैंने कट कर लिया है, साथ ही साथ एक टमाटर, एक प्याज और अदरक और लहसुन को भी मैंने कट करके रख दिया है। तेल हमारा यहाँ पे गर्म हो चुका है। अब हम इसमें shimla mirch और प्याज को फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम इसको फ्राई करेंगे और चलाते रहेंगे। ये देखिए, चलाते रहेंगे। दो से तीन मिनट ही हम हमें इसको फ्राई करना है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। यहाँ पे shimla mirch हमारा फ्राई हो चुका है। shimla mirch और प्याज दोनों हमारा फ्राई हो चुका है। अब जो तेल मेरा कढ़ाई में बचा है, इसी में हम जो टमाटर, अदरक, लहसुन मैंने कट करके रखा हुआ है उसको हम उसको भी हम साथ ही फ्राई फ्राई करेंगे। ये देखिए, टमाटर प्याज हमारा फ्राई हो रहा है। दो से तीन मिनट के लिए हमको इसको भी फ्राई कर लेना है और उसके बाद हमें इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में रख देना है। ये देखिए, टमाटर प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसको हमने ठंडा होने के लिए रख दिया है। ठंडा हो चुका है टमाटर प्याज। अब हम इसको मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे मैं बनाने की तैयारी कर चुकी हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं और इनको भुनने के लिए रख दिया है। साथ ही हम इसमें डाल लेंगे टमाटर प्याज का जो मैंने ग्रेवी बना के रख लिया है, इसको डाल देंगे। दो से तीन मिनट हम इसको भी पकाएंगे, चलाते रहेंगे और साथ ही साथ इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा चिकन मसाला मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ। मसालों को हम तीन से चार मिनट के लिए हम मसालों को पकने के लिए रखेंगे। नमक भी मैंने साथ ही साथ इसमें ऐड कर दिया। अब हम साथ ही इसमें डालेंगे दही। तीन से चार टेबल स्पून हम इसमें दही ऐड करेंगे और दही को हमें जब हमारा गैस मसाले हमारे ठंडे हो चुके हों तभी हमें इसको डालना है, वरना हम दही डालेंगे तो दही ख़राब हो जाएगी। अब हम गैस को ऑन कर देंगे। दही डल चुकी है। इसके बाद हम इसमें shimla mirch और प्याज जो मैंने फ्राई कर लिया था उसको डालेंगे और इसको चलाएंगे। सारा मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, गर्मा गर्म shimla mirch और प्याज की सब्ज़ी हमारी बन करके तैयार है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you.